हाय गाइस, तो welcome back to Nisshu ki Duniya. सो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यम्मी रेसिपी जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे क्या मेरे घर पे सबको पसंद है, जो कि है कटहल की रेसिपी। जी हाँ, सूखा कटहल मैं कैसे बनाती हूँ आज उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये पानी ले लिया है और इसे बॉईल कर लिया है। आई I mean mean, पानी में मैंने इसको डाल दिया है कटहल को काट के अच्छे तरीके से धुल के, फिर इसमें नमक डाला है, धनिया डाला है। अब इसे हम बॉइल्ड कर लेंगे 10 मिनट के लिए स्लो गैस पे। तो इसे मैं बॉईल करने के लिए रख दूंगी और ये मैंने ढक दिया है और 10 मिनट्स तक अब इसे बॉईल करने के लिए रख दिया था मैंने। तो देखो ये अच्छे तरीके से बॉइल्ड हो गया। अगर नहीं हुआ है तो आप 5 मिनट और भी इसे बॉईल कर सकते हो, बट मेरा तो हो गया है। बट कुछ कटहल होते हैं जो नहीं होते हैं। तो ये देखो मैंने यहाँ पे इसे छन्नी में छान के रख दिया अच्छे, सो that ये अच्छे से सूख जाए, आई I mean mean, ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे मैंने प्याज को अच्छे से चॉप्ड कर लिया था बहुत पतली पतली स्लाइसेस में। तो उस तेल में मैंने डाल दिया है यहाँ पे तेज़पत्ता, धनिया और अब ये जो मैंने छोटे छोटे स्लाइसेस में ये प्याज काटा था ना, बिल्कुल ये वैसी वाली पकौड़ी वाली प्याज है, वैसे ही काटनी है, तो इतनी पतली पतली काटनी है। तो ये मैंने यहाँ पे इसे डाल दिया है। अब इसे से हम हल्का, जब तक ये गोल्डन you know brown नहीं हो जाता तब तक हम इसे ऐसे ही भूनेंगे। और आप सरसों का तेल का यूज़ करो इसे बनाने में, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है वो, I mean test बहुत अच्छा आता है उससे। तो ये इसे अब मैं पकने के लिए स्लो गैस पे बिल्कुल छोड़ दूंगी और जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। एक्चुअली ये रेसिपी मैं बिल्कुल अलग स्टाइल में आज बना रही हूँ, मेरे घर पर दूसरे स्टाइल की बनी है। तो मैंने Green chillies भी इसमें डाल दी है। अब ये यहाँ पे मैंने लहसुन लिया है, लहसुन को अच्छे तरीके से कुट्टी में कूट लिया था। अब आप देख सकते हो थोड़ी देर बाद इसे मैंने ऐसे ही चलाती रही थी, मतलब आपको इसे चलाते रहना, अगर छोड़ दिया तो नीचे से पकड़ लेगा। तो मैंने दूसरे पैन लिया है, उसमें ऑयल डाला था और फिर मैं इसे फ्राई कर लूँगी। फ्राई करने से क्या रहता है कि टूटते नहीं है और इसमें फ्लेवर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है फ्राई करने से। तो आप लोग भी फ्राई ज़रूर करना। हालांकि पहले जब मैं बनाती थी तो मैं फ्राई नहीं करती थी, फिर भी टेस्ट तो आता ही था मेरी सब्जी में। तो फिर ये देखो मीनवाइल वहाँ पे हो रहे थे और मतलब कटहल, और तो यहाँ पे ये हमारे प्याज भी रेडी हो गए थे ऑलमोस्ट। तो अब ये देख सकते हो मैंने अच्छे तरीके से भून लिया है इसको प्याज को, और ये जैसे कि मैंने बनाया तो सुनहरा ब्राउन होने तक इसे हम पकाएंगे। तो अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पे लहसुन का पेस्ट है और मैंने थोड़ी सी इसमें काली इलायची जो होती है ना उसको भी कूट दिया था साथ में। तो मैंने यहाँ बेसिक मसाले डाले हैं, धनिया है और ये हमारी कश्मीरी मिर्च है, हल्दी है, स्वाद अनुसार नमक है, हल्का सा गरम मसाला मैंने अभी के लिए डाला था। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और प्लीज़ चलाते रहना आप। और ये यहाँ एक कटोरी बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी दही मैंने यहाँ पे डाल दी है। अब थोड़ा पानी भी इसमें ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली क्या है, दही हम क्यों यूज़ करते हैं, दही हम you know अच्छा टेक्सचर देने के लिए यूज़ करते हैं दही, और टेस्ट भी ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है उससे। तो मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है यहाँ पे। हालांकि पहले जब मैं बनाती थी तो मैं ऐसे नहीं बनाती, लेकिन 2-3 बार मैंने दही डाल के ही बनाई तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आया। तो मैंने सोचा आपके साथ भी क्यों ना ये रेसिपी शेयर करी जाए।
और कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आप भी दही यूज़ करके बनाते हो या या फिर आप प्याज के पेस्ट से ही केवल बना देते हो। तो अब मैंने यहाँ पे ना कटहल को अच्छी तरीके से you know सब मतलब डाल दिया है इस ग्रेवी में। बेसिकली ये ग्रेवी ही है और आप देख सकते हो आप कितना यम्मी लग रहा है। मतलब कटहल का नाम सुन के ना मेरे मुंह में पानी आ जाता है एकदम। kathalkisabji is one of my favourite sabzi. और इस जो कटहली होती है ना यार, वो भी बहुत ज़्यादा मस्त लगती है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपने क्या कभी कटहली खाई है। कटहली is like जो मीठे मीठे कटहल होते हैं ना, वो होती है कटहली। उसकी सब्जी भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब मेरी मम्मी एकदम बेस्ट सब्जी बनाती है इसकी, और मी टू, तो मैंने उन्हीं से सीखा है। बाकी ये दही वाली रेसिपी तो मेरी ही है, मेरी मम्मी प्याज से ही बनाती है मोस्टली, प्याज के पेस्ट जो होता है ना उससे ही बनाती है, उसको यूज़ करके, दही वो यूज़ नहीं करती है इसमें। बट एक यूनिक रेसिपी मैंने निकाली है अपना दिमाग चला के। I hope आपको भी ये पसंद आएगी। तो यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिया है इसके अंदर। अब इसे थोड़ा सा ढक के ना पाँच मिनट तक पका लेंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। तो पाँच मिनट के बाद मैंने ये ना प्लेट हटा दी थी और आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको हमारी kathalkisabji दिखाई देगी। हालांकि ये ऑलमोस्ट हो गई है, बट एक बार हम चेक करेंगे इसको पहले कि मतलब कटहल को पहले मिक्स कर लेंगे हम, उसके बाद ना इसको चेक करेंगे थोड़ा सा करची की हेल्प से कि हो गई है कि नहीं। तो अभी देख सकते हो आप कटहल ना का कटहल का कुछ पार्ट जो है ना वो अभी अच्छे से पका नहीं है। आप ना इसे कढ़ाई में जब बॉईल भी कर सकते हो या फिर आप कुकर में ना दो सीटी भी लगा सकते हो। तो मैं ये कहूँगी आप कुकर में सीटी लगा लेना, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, वरना आपको बाद में भी पका, पकाना पड़ सकता है। तो मैंने इसमें हल्का सा पानी और डाल दिया था और इसे दस मिनट तक स्लो गैस पे पकने के लिए रख दिया था। तो आप देख सकते हो आप कटहल पूरी तरीके से अच्छे से पक चुका है और फ्लेवर तो मतलब खुशबू, काश आप यहाँ पे होते हो सूंघ पाते, इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है, मैं क्या बताऊँ, मतलब मैं रोक नहीं पा रही हूँ अपने आप को कि बस फटाफट ये बन जाए और मैं इसे खाऊं। तो ये बस ऑलमोस्ट रेडी है। अब यहाँ गैस बंद कर देंगे और ये सब्जी हमारी टनाटन बन के एकदम रेडी हो गई है। इसे आप चाहे तो मिस्सी रोटी के साथ खाओ या सिंपल रोटी के साथ, बहुत अच्छा लगता है। तो धनिया पत्ता से इसकी गार्निश कर देंगे हम खूब सारी। आपको किसी सब्जी में धनिया ना हो ना तो मज़ा नहीं आता है मतलब। अब ये खूब सारा गरम मसाला इसमें डाल देंगे क्योंकि हमने बहुत कम मसाले यूज़ करे थे, खड़े मसाले तो नहीं यूज़ करे हमने। तो ये गरम मसाला is the most important ingredient, आप लास्ट में इसे ज़रूर ऐड करें। और अब ये धनिया पत्ते से इसे सजाई दिया था और सब कुछ रेडी है। तो अब बस मैंने इसे इस एक बाउल में सर्व कर दिया है और फिर धनिया पत्ते से इसे भी सजा दिया है। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और ट्राई करके ज़रूर देखना और अपने कमेंट्स भर भर के देना और प्लीज़ प्यार दो कुछ इस रेसिपी को। तो पसंद आई है तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।